असलाम आलेकुम दिस इस मैई चानल रुबाब और वेलकम बैक टो मैई चानल गूड मॉर्णिंग एविरवन तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं बहुत यची खुबसूरत मॉर्णिंग के साहथ तो जलिया ही सब से पहले स्टार्ट करते हैं नाच्ता बनाना तो नाच् है तो अब हम जल्दी जल्दी से जो हैं वो नाश्ता करेंगि कुंकि शरान को तेर हो रही है इस्कalg से और नाश्ता करने के बाद मैं भी अपनी तयारी करूंगे कि मुझे कोलेज जाना है तो अभी हम कर रहे हैं नाश्ता नाश्ता बरकinkles एन हो चुका है तो चलिए अब शरान को बेचते हैं इस्कूल देखिए शरान साब जो है तैयार हो चुके हैं इस्कूल के लिए तो अब उनके मामा जो है उनको छोड़ने जाएंगे इस्कूल तो अब शरान जा चुके हैं इस्कूल तो अब मैं करूंगे अपने घर की क्लीनिंग तो यह ममा का रूम है तो आप देख रहे हैं के ममा के रूम में भी इतनी चीज़े पहली वी नहीं है तो इसको भी ज़ली से क्लीन करनेंगे और क्लीनिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज यह होता है क्लीनिग का रूम जो है वह भी जल्जी से मैंने साफ कर दिया है इसकी क्लीनिंग वगारा हो चुकी है इसके पर डिस्टिंग वगारा भी मैं कर चुकी हूं सो फाइनली यह है मेरा रूम और इसके अंदर बहुत ज़्यादा मैस हुआ है सारा कुछ तो वह भी मैंने जल्जी से क्लीन कर लिया है क्योंकि मेरे पास सुबह इतना टाइम नहीं होता कि मैं जो हूँ डीप क्लीनिंग शुरू कर दूँ तो मैं हफते में एक बार जरूरी प्लीनिंग कर दी हूँ और यह देखिए मैंने अपना बैट भी बना लिया है और अच्छी तरीके से चीज ऐसा मेट दी है डिस्टिंग कर दी है और मॉबिंग वगरा भी हो चुकी है तो यह कमरा बिल्कुल जो है नीट और क्लीन हो चुका है तो मेरी है कोशिश रहती है कि मैं कॉछिस जाने से पहले अपना घर साफ कर लूँ क्योंकि कॉल traveling साने के बाद mentally तोर पेब बहुत थक जा तेया और आप से इतना काम हो नहीं पाता है तो मैं τ्राई करती हूँ कि मैं सारे काम कॉछिस जाने से पहले ही कर लूँ और अब सिर्व एंड में रह गया है किचन उसमें जो है वो सुबा के रिकफास्ट के जो है वो थोड़े से बरतन है और देखिए मैंने चल्दी से साफ कर लिया है हाइडली मुझे 32-40 मिनट्स लगते हैं तो कॉलेज जाने से पहले मेरे सारे काम हो जाते हैं तो अब मैं जाओंगी खॉली तो आपने इस अपने इस तरह का इरिया है यह बैक्षाप जोने और आजिनाईज हुई है अब मैं आपको यह क्लासिस दिखा रही हूं कि इस तरह की क्लासिस है यह एक क्लास है और स्कूल के नरे रेंज किया गया है इसारा सटक्ड़ अब हमारी क्लास हो चुके है शुरू तो अब हम मिलते हैं अब से थोड़ी देल के बार बार अब हम मिली है थोड़ी सी ब्रेक और शाम का टाइम हो चुका है तो अभी हम अपना करेंगे लंच तो यहां कुछ लोग जो है वो बाहर बैटे में हैं और कुछ लोग जो है वो लुट करें हैं इदर बैठके काफी सुकून वाला इंवार्मेंट से इस टाइम तो मैंने सुचा थोड़ा सा बाहर के एरिया जो है वो विज़िट करके आया जाए और थोड़ा सा ही टाइम है कि हमारी ब्रेक हो जाएगी फत्म तो मैं सोच जोंके अब मैं अपने क्लास के अंदर जाओं और पिर पढ़ क्योंकि ब्रेक बिल्कुल ओवर होने वाला है तो फिर इसलिए सब जो है वो जल्दी-जदी क्लास में जो है वो जमा हो रहे हैं और फाइनली हमारे जो है लेक्चर्स दुबारा से स्टार्ट हो गए है तीचर हमारे आचुके हैं आप देख रहे होंगे सो अभी अभी प्रोजेक्टर जो है वो सेट अप करके दिया गया है और सार हमारे जो है वो अभी फाइल निकाल रहे हैं हमारे जो आज के टॉपिक्स हैं वो हम प्रोजेक्टर पर ही पढ़ेंगे सो अब आल्मोस्ट जो है वो सेविन ओक्लॉक हो रहे हैं और आदी रात हो चुकी है क्योंके सर्दिया है तो अंधेरा जल्दी हो जाता है तो अब हम जाएंगे घर तो फाइनली मैं पहुंच चुकी हूँ घर अब मैं जाती करूंगी थोड़ा सा रेस्ट उसके बाद जो है वो शेरांती पढ़ाई है तो उसको भी मैंने लोकाफ्टर करना होता है तो मैं उसको जाती जब से पहले पढ़ाऊंगी रेस्ट करने के बाद और हम खाएंगे ख दिन हो चुका है खतम तो इंशाला आपको अगले व्लॉग में मिलते हैं तब तक के लिए अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करीजिए